हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम। मैं हूं अमित चौधरी, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit sir GK में। तो भाई आज जियोग्राफी का एट्थ चैप्टर है और लास्ट चैप्टर होगा जियोग्राफी का, ठीक है। इसके बाद सेवन्थ क्लास शुरू हो जाएगी। सिक्स क्लास के सारे चैप्टर मैंने करवा दिए हैं, ठीक है। आशा करता हूँ सारे चैप्टर आपको समझ में आएंगे, आ गए होंगे। आपको अभी फ़िलहाल मैंने थोड़ी थोड़ी हेडिंग पढ़ाई, थोड़ी थोड़ी उनके बारे में बताया है, ठीक है। आगे जैसे जैसे क्लासेस में चैप्टर में बढ़ते रहेंगे, थोड़ा थोड़ा आप उनको बारे में और पढ़ते चले जाएंगे, ठीक है। हर क्लास में हर चैप्टर में ये चीज़ें रिवाइज होती चलेंगी, सारी चीज़ों को मैं रिवीजन, क्योंकि पहले सिक्स क्लास में वो थोड़ी सी हेडिंग आई उसकी, उसके बारे में बताया मैंने, जानकारी दी, ठीक है। उसके बाद जब सेवन्थ क्लास आई तो थोड़ा सा और चलेंगे उस पर, उसके बारे में <clears throat> पढ़ेंगे। उन जो भी कोई टॉपिक आएगा, जो भी कोई चैप्टर आएगा आपके सामने, ठीक है, उनको अच्छे तरीके से मैं आपको पढ़ाता चलूँगा, ठीक है। ये एक सिक्स क्लास है, फिर सेवन्थ क्लास है, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, ये क्लासेस के चैप्टर सब जब, जब सभी हो जाएंगे तब आपको मैं पूछूंगा, हर एक हर एक टॉपिक में से क्वेश्चन पूछूंगा। और पूछूंगा क्या, पहले मैं आपको टॉपिक दूंगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगवाऊंगा आपसे, ठीक है, फिर अपनी तरफ से क्वेश्चन दूंगा, ठीक है। अगर आप नहीं दे पाओगे तो पहले मैं आपको टॉपिक समझाऊंगा, फिर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का आंसर दूंगा, उसके बाद मैं अपनी तरफ से जो क्वेश्चन दूंगा आपको वो सारी चीज़ करवाए करवाऊंगा, ठीक है। मेन मेरा मकसद यही रहेगा, ठीक है। मेरा GK का मतलब यही है, मेरे इस BATCH का मतलब यही है कि आप अच्छे तरीके से GK की नॉलेज को लें और अच्छे तरीके से प्राप्त करें। नॉलेज is power के साथ चल रहे हैं हम, बहुत अच्छी तरीके से मेरी सारी क्लासेस चलेंगी, ठीक है। I think सत्ताईस अप्रैल या ट्वेंटी सेवन अप्रैल को मैं आ, कहीं पर जा रहा हूँ पर्सनली, रिलेटिव में ही है, आ, शादी है, तो उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। मैं उस दिन I think मैं एबसेंट रहूँगा या क्लासेस नहीं होंगी उस, उस दिन, ठीक है। उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ आपसे, ठीक है। तो चलते हैं हम सीधा अपना PPT पर चलते हैं, आज के चैप्टर पर जिनको हम करने जा रहे हैं, ठीक है। तो आपके सामने भारत और जलवायु के बारे में जानेंगे हम। भारत की जलवायु कैसी है, कैसे कौन कौन से मौसम, कौन कौन से एरिया में कैसा कैसा मौसम, कैसे मौसम आते हैं, मानसूनी मौसम क्या है, ठीक है, या कौन कौन से मौसम हमारे भारत के अंतर्गत होते हैं, ठीक है, मानसून कैसे आता है, जलवायु के बारे में पढ़ेंगे, सारी चीज़ें आज के इस क्लास के अंतर्गत हम सारी चीज़ें जानेंगे, ठीक है। जैसे कि फर्स्ट स्लाइड में दे रखा है आपके इंडियन Climate के बारे में जानेंगे, ठीक है, मौसम वेदर ऑफ INDIA के बारे में, मानसून Climate के बारे में जानेंगे। तो फर्स्ट टॉपिक आपके सामने है मौसम वेदर, ठीक है। ये पॉइंट आपका, भारत में चार मुख्य मौसम होते हैं, ऋतु ग्रीष्म, वर्षा एंड जो वर्षा ऋतु होती है वो दक्षिण पश्चिम मानसून कहलाती है, ठीक है। या आपको पूछ भी लेगा, ठीक है, किस मानसून के कारण वर्षा भारत में होती है, ठीक है, दक्षिण पश्चिम मानसून के कारण होती है। शरद ऋतु मानसून के लौटने का समय होता है, ठीक है। शीत अलग है, शरद ऋतु अलग है, ये सभी चीजें मैं आपको बता दूंगा प्रॉपर तरीके से। जैसे ये भारत है तो यहाँ से एंट्री करता है हमारा दक्षिण पश्चिम मानसून, यही होता है, ये दक्षिण है आपका, ये पश्चिम होता है, यहाँ से एंट्री करता है अपना मानसून, ठीक है, इसी को ही वर्षा ऋतु कहा जाता है। नेक्स्ट है, भारत के मौसम किस राज्य में, किस जिले में, किस राज्य के किस जिले में सबसे पहला आता है, सारी चीजें डिटेल वाइज मैं बताऊंगा आपको हर चीज के। ऐसा टेंशन न लो कि बता दिया और बात खत्म, नहीं, अभी थोड़ा सा ये जान लेना ही बहुत है आपके लिए कि यहाँ से दक्षिण पश्चिम से एंट्री मार रहा है मानसून, ठीक है। बस आगे डिटेल में थोड़ी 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 बातें होंगी, ठीक है, ज़्यादा प्रेशर नहीं होगा, ज़्यादा सिलेबस भी है, ज़्यादा सिलेबस भी लंबा नहीं होगा इसी प्रकार से, ठीक है। चैप्टर वाइज हम क्लियर करते चलेंगे सब चीज़ों को, ठीक है। भारत के मौसम के बारे में पढ़ लेते हैं कि कौन सी ऋतु कौन कब से कब तक होती है, सारी चीज़ें। भारत की जलवायु को मुख्य रूप से चार ऋतुओं में बांटा है, ठीक है। ये ऋतुओं में परिवर्तन किसके कारण होता है, इन कमेंट मुझे बता सकते हो आप। अगर किसी बच्चे को याद है जो मैंने चैप्टर कराए जियोग्राफी में, किस कारण होते हैं ये ऋतुओं में परिवर्तन, ठीक है। दिन और रात के तो मैं बता रहा हूँ, घूर्णन के कारण होती है पृथ्वी के। तो अब सिंपल से एक बच्चा उसको इन कमेंट मुझे बता देना। फर्स्ट है आपका ग्रीष्म ऋतु 15 मार्च से 15 जून तक, और सेकंड है वर्षा ऋतु जो होती है 15 जून से 15 सितंबर तक, सिंपल है। शरद ऋतु जो होती है 15 सितंबर से 15 दिसंबर तक होती है शरद, ठीक है, जो कि लौटता हुआ मानसून बोलते हैं जिसको। और दक्षिण पश्चिम मानसून जो आता है, वर्षा लेकर आता है, वो 15 जून से 15 सितंबर तक है। फिलहाल इतनी जानकारी बहुत है। नेक्स्ट है शीत ऋतु आपके सामने 15 दिसंबर से 15 मार्च तक की होती है, ठीक है। शीत ऋतु की बात करें, बिल्कुल कड़ाके की ठंड, जब मैं कंबल भी ओढ़ लो, जब मैं रजाई भी ओढ़ लो, और जब मैं नीचे ते गद्दा भी ओढ़ लो, ठीक है, नीचे कुछ ना छोड़ो, ठीक है, वो गई शीत ऋतु। नेक्स्ट है ग्रीष्म ऋतु, समर सीजन, अवधि मार्च से जून तक है इसका, जो ग्रीष्म ऋतु है, ठीक है, जो गर्मी पड़ा है, ठीक है। औसत तापमान 30 डिग्री से 32 सेल्सियस तक है, अधिकतम तापमान 48 डिग्री है, जो कि अब पढ़ने लगा, ठीक है। आपके सामने ग्रीष्म ऋतु चालू हुई पड़ी है, 15 मार्च से 15 जून तक रहेगी है, ठीक है। मार्च, अप्रैल, मई एंड लास्ट जून, ठीक है, तीन मंथ, तीन से चार मंथ ये आपके समय ग्रीष्म ऋतु रहती है। सबसे गर्म स्थान होता है ब्रियावाली बीकानेर, यहाँ से क्वेश्चन उठा है, ये इंपॉर्टेंट है, आप निशान लगे ना। जिसने भी नोटबुक ले रखी है अपनी, भाई नहीं लिए तो नोटबुक ले लो और नोट करते रहना कि सबसे गर्म स्थान कौन सा है, ब्रियावाली। ये SSC में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, ठीक है, चाहे वो ग्रुप डी के लगा लो, चाहे SSC के लगा लो, चाहे किसी भी वन डे एग्जाम के लगा लो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है वर्षा ऋतु, जिसे रेनी सीजन सीजन के सीजन कहते हैं, ठीक है। अवधि जून से सितंबर, जैसे मैंने सब चीज को बता दिया, डेट वाइज बता दिया कि वर्षा ऋतु कब, शरद ऋतु कब, शीत ऋतु कब, ठीक है।
उत्तरदायी पवनें होती है, दक्षिण पश्चिम मानसून होती है, वर्षा ऋतु मैंने बता दी कहाँ से एंट्री मारती है। विश्व का सर्वाधिक वाला स्थान मासिन राम जो कि खासी खा, पहाड़ी और मेघालय में स्थित है, ठीक है, जैसे कि अपना भारत है, ठीक है, और ये आपका ये ये बांग्लादेश बनूँगा, ये आपको भारत बन जाएगा, यहाँ यहाँ जो है ये, और जैसे मेघालय है स्थित है आपके बांग्लादेश के पास, यहीं पर मानसी राम है और यहीं पर खासी खा की पहाड़ी होती है। ये क्रमवाज में बता दूँ, चैप्टर आने दो, ठीक है। अभी तो थोड़ा ये बताया मैंने, इसको नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट है। विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मौसिन राम खासी पहाड़ी मेघालय में स्थित है, ठीक है। मेघालय की राजधानी क्या है, इन कमेंट मुझे बताओ। भारत में सबसे कम वर्षा लेह लद्दाख में पड़ती है, ये भी इंपॉर्टेंट है कि भारत में सबसे कम वर्षा कहाँ पर पड़ती है और सबसे ज्यादा वर्षा कहाँ पर पड़ती है, ठीक है, ये दोनों चीज इंपॉर्टेंट है। अरावली पर्वत जो के बारे में मैंने आप, आपको पहले बताया है, जो कि एक वलित पर्वत है, क्षेत्र एवं तमिलनाडु के कोरमंडल तटीय क्षेत्र में मानसूनी वर्षा नहीं हो पाती। जो अरावली पर्वतीय क्षेत्र एवं तमिलनाडु के कोरमंडल तटीय क्षेत्रों में जब वर्षा ऋतु का मानसून, दक्षिण पश्चिम मानसून जब आता है, तो इन दिनों में अरावली पर्वत के आसपास के क्षेत्र और तमिलनाडु के कोरोमंडल के क्षेत्र, यहाँ पर तमिलनाडु ना आपको इधर, यहाँ तमिलनाडु है और अरावली पर्वत यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ पर जो कोरोमंडल तटीय है, इसका कोरोमंडल तट बोलते हैं इसको, जो समुद्र बंगाल की खाड़ी इधर है ना, तो इसको कोरोमंडल तटीय बोल, बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पर वर्षा नहीं होती जब दक्षिण पश्चिम मानसून आता है, एंट्री मारता है यहाँ से, एक तो यहाँ नहीं होती और एक यहाँ नहीं, बाकी सब जगह भारत में वर्षा अधिक मात्रा में होती है, कहीं कहीं है जो नहीं होती, और यहाँ पर तो बिल्कुल नहीं होती। यहाँ कब होती है? यहाँ पर तमिलनाडु में जब लौटता हो, जब सर्द, जो शरद ऋतु है ना, लौटता हुआ मानसून होता है, जब जाने लगता है मानसून, तो तब वर्षा होती है उस समय, ठीक है। तो शरद ऋतु जो ऑटोमन या रिटर्न सीजन होता है, अवधि सितंबर से दिसंबर तक है, पंद्रह सितंबर से पंद्रह दिसंबर तक। मानसून जो निवर्तन काल का होता है, ठीक है, सिंपल है। आप शीत ऋतु के बारे में जान लेते हैं। शीत ऋतु यही तो था, शरद ऋतु में तो होती है, लौटते मानसून में तो वर्षा होती है यहाँ पर, ठीक है। शीत ऋतु विंटर के बारे में जान लेते हैं। अवधि नवंबर के मध्य से फरवरी तक होती है। सर्वाधिक ठंड माह जनवरी और फरवरी को होता है, इसी में होता है गद्दा भी है। उत्तर भारत का औसत दैनिक तापमान 21 डिग्री सेल्सियस से कम होता है, ठीक है। तो औसत बताया है, ठीक है, नहीं तो उतर जा एक है अभी। पश्चिम विक्षोभ के बारे में बताऊँगा मैं आपको, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। पश्चिम विक्षोभ जब, जब मतलब कि जब शीत ऋतु होती है, सर्द शीत ऋतु जब होती है, जनवरी फरवरी में मोस्टली जब, या दिसंबर में जब वर्षा होती है ना, वो एक, एक जो क्या जाड़े में भी वर्षा हो रही है, ठीक है, वो किस कारण होती है? पश्चिमी या जाड़ा या शीत जो भी बोल लो, एक हमारे इधर तो जाड़े बोले, सर्द या शीत, शीत बोलते हैं हिंदी में।
प्योर हिंदी जो विंटर होती है। पश्चिम विक्षोभ किस कारण? उत्पत्ति भूमध्य सागर। अब आपको भूमध्य सागर में बता देता हूं कि भूमध्य सागर कहाँ पर है। हाँ, पश्चिम विक्षोभ के बारे में मैं मैप में बताऊंगा आपको, जो कि नेक्स्ट स्लाइड में है आपके सामने, ये रहा, ठीक है। इसको मैं बताऊंगा कि भूमध्य सागर के कारण होती है, जैसा कि मैंने लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट है, समझ लेना अच्छे तरीके से। जो भी बच्चा इन क्लासों को ले रहा है ना, वो दिमाग में कभी भी कभी भी नहीं भूलेगा इन चीजों को। उत्पत्ति भूमध्य सागर क्या है, भूमध्य सागर कहाँ पर है, पहले मैं भूमध्य सागर को मैं बता देता हूँ। ये अपना भारत है, ठीक है, यहाँ पर बंगाल की खाड़ी है, यहाँ पर अरब है, अरब सागर है, और यहाँ पर ये इंडियन ओशियन है, जो हमारे भारत का इकलौता एक ऐसा समुद्र है जो भारत के नाम पर है, ठीक है। यहाँ पर ये जो जा रहा है, ये यहाँ पर ये रेड सी है, ठीक है, और ये है आपका भूमध्य सागर, ये ब्लैक, ये जो ब्लू ब्लू सा है, और ये आपका ब्लैक सी है, ठीक है। इसको छोड़ो, इनको बाद में बताऊंगा मैं, ठीक है। तो यहाँ से जो ये ब्लैक सी दिख रहा, ये भूमध्य सागर जो है, ये कहाँ पर है, ये नीचे जो अफ्रीका महाद्वीप है, ठीक है, ये इंडियन है अपना, ठीक है। तो क्या एशिया महाद्वीप, तो ये है पूरा अपना, ठीक है। इसके कारण जाड़ों में, जाड़ों में मतलब कि शीत, शीत विंटर जो विंटर होती है उसके, इसके कारण मतलब भारत में प्रवेश पश्चिम तथा उत्तर पश्चिमी दिशा में जो पश्चिमी प्रवाह द्वारा होता है, पश्चिमी विक्षोभ दूसरा द्वारा उत्तरी एवं उत्तरी पश्चिम भारत में वर्षा विक्षोभ रबी की फसलों के लिए लाभदायक होता है, ठीक है। जाड़ों में जो होती है ये चीज यहाँ के माध्यम, यहाँ इसके कारण होती है। भूमध्य सागर में आपस में शीतोष्णीय चक्रवात आते हैं, मतलब शीत के चक्रवात आते हैं यहाँ पर, तो वो प्रभाव पड़ता है, यहाँ से चलते हैं, ऐसा नहीं है सीधा भारत के यहाँ, बीच में ये भी हैं जो आपके गल्फ कंट्री हैं, वो वहाँ से होकर गुजरता है सीधा यहाँ पर, और अपने भारत, उत्तर भारत में मोस्टली यहाँ पर वर्षा करता है ये, ठीक है। भूमध्य सागर जो भूमध्य सागर में शीत चक्रवात जो आते हैं, वो चक्रवात के कारण यहाँ तक आ जाते हैं हमारे भारत के अंतर्गत, ठीक है। आगे भी जाते हैं, पर फिलहाल अपने भारत की बात हो रही है, ठीक है। आशा करता हूँ भूमध्य सागर पता लग गई होगी, ठीक है, आपको कहाँ क्या चीज स्थित है, ठीक है। अब दक्षिण पश्चिम मानसून के बारे में हम पढ़ लेते हैं। ये लो, दक्षिण पश्चिम मानसून जो है, यह मानसून के आने तथा आगे बढ़ने का मौसम है। इसमें पवन बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर से स्थल की ओर बहती है। मतलब कि क्या कहने का मतलब है, इस समय पवन बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर से स्थल की ओर बहती है। अब जो यहाँ पर ये एक तो अरब सागर इधर है, ठीक है, एक मिनट, अरब सागर यहाँ पर है और बंगाल की खाड़ी यहाँ पर है। इसका कहने का मतलब है कि जो यहाँ की मानसून की जो हवा है वो स्थल की तरफ भगती है। स्थल मतलब भारत की स्थल, भूमि, भूमि की तरफ, ठीक है, इसकी तरफ भगती है वो, ठीक है, ये कहने का मतलब इसका बहती हुई है, ठीक है। वह अपने साथ नमी भी लाती है, मतलब नमी लाती है। जब ये पवनें पहाड़ों से टकराते तो वर्षा होती है, ठीक है। इनमें जब यहाँ के समुद्र के ऊपर की हवा में नमी होती है, ठीक है, और जब ये पहाड़ों से टकराती है तो दूर दराज दूर दूर तक वर्षा करती है, ठीक है। इसलिए इसी कारण से वर्षा हमारी दक्षिण पश्चिम मानसून जो वर्षा ऋतु होती है इसी के कारण होती है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको मोस्टली प्रॉपर तरीके से आगे मैं समझा दूंगा। फिलहाल आप अंदाजा लगा लो कि अरब अरब की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी और अरब सागर से जो नमी की हवा आती है, बहती हुई आती है, भारत के पहाड़ियों से टकराती है, बड़े बड़े पहाड़ों से टकराती है, तब वर्षा हमारे भारत में होती है। किस समय? जब वर्षा ऋतु होती है। वर्षा ऋतु कब होती है? पंद्रह जून से पंद्रह सितंबर तक। आशा करते हैं ये क्लियर हो गई होगी आपके माइंड में। लौटता हुआ मानसून के बारे में जो मैं बात कर रहा हूँ, शरद ऋतु, मानसून के लौटने का समय शरद ऋतु का इस समय पवन सफल भागों में लौटकर बंगाल की खाड़ी की ओर बहती है। अब ये क्या कह रहा है? सफल नहीं है, सथल है, ठीक है। अब यहाँ उल्टा हो रहा है, जब लौटता हुआ मानसून होता है ना अपना, जब लौट रहा होता है तो यहाँ पर जो मानसून की जो पवनें हैं वो सथल से, वो सथल से बंगाल की खाड़ी की ओर चल देती हैं या अरब सागर में चल देती हैं, ठीक है। ये कहने का मतलब है। आगे कहते हैं भारत के दक्षिण भागों को विशेषकर तमिलनाडु तक आंध्र प्रदेश में इस मौसम में वर्षा होती है, ठीक है। जैसे मैंने बोला लौटते हुए मानसून में यहाँ पर तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में वर्षा होती है, ठीक है। हम्म, तो किसी स्थान पर अनेक वर्षाओं में मापी गई मौसम की औसत दशा को ही जलवायु कहते हैं, ठीक है, जहाँ अधिक मात्रा में वर्षा होती है। भारत की जलवायु को मोटे तौर पर मानसूनी जलवायु कहा जाता है, ठीक है। ये याद करना, पूछ भी लेगा कि हमारी जलवायु कैसी है, मानसूनी जलवायु है। मानसूनी जो शब्द आया है ये अरबी भाषा का शब्द है जो मौसमी है, जिसका अर्थ होता है मौसम, ठीक है। सिंपल सा, सिंपल लैंग्वेज है। आशा करता हूँ प्रैक्टिकली आपके समझ में आ गई होगी सारी चीजें, ठीक है। मानसून का महत्व क्या है, इंपॉर्टेंस ऑफ मानसून। भारत के लिए मानसून का गहरा महत्व है। भारत में कृषि मानसून पर निर्भर रहती है। अच्छे मानसून का मतलब है अच्छी फसल, खराब मानसून का मतलब है बुरी फसल। मानसून अच्छा होने पर किसान खुश हो जाते हैं, बुरा होने पर बुरी, मोस्टली बुराई होती है, ठीक है, बहुत सी बार, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम, इसी का भाग है भारत की प्राकृतिक वनस्पति के बारे में जानेंगे, इंडिया फ्लोरा वाइल्ड लाइफ के बारे में जानेंगे, जो कि दो तीन स्लाइड है इसकी, अच्छे से खत्म कर लेंगे, इसी का ही कोई पार्ट है ये, ठीक है। इसके बारे में जान लेते हैं, वनस्पतियों के बारे में जानेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये भी, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन पूछें कौन सा, आ, कौन से सदा, सदाबहार वन कौन से क्षेत्र में पाए जाते हैं, वही वाले हैं। जो पेड़ पौधे मनुष्य की सहायता के बिना वही उग जाते हैं, जिसमें मनुष्य का कोई हाथ नहीं होता, उन्हें प्राकृतिक वनस्पति कहा जाता है। प्राकृतिक वनस्पति उस स्थान की जलवायु और खासकर वर्षा पर निर्भर करती है। भारत में पांच प्रकार की प्राकृतिक वनस्पतियां पाई जाती हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट है, कितने प्रकार की? पांच प्रकार की। सबसे पहले उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन, उष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन, कटीली झाड़ियां, पर्वतीय वन, मैंग्रोव वन, ये सभी इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से क्षेत्र में कौन कौन सी है ये वन पाई जाती हैं, झाड़ियां पाई जाती हैं, सारी चीजें मैं अभी स्लाइड में बताऊंगा आपको, ठीक है। आशा करता हूँ सारी चीजें दिमाग में फीड हो रही होंगी, क्योंकि बोरियत फील अगर कर रहे हो तो बदन पर वर्दी भूल जाओ, ठीक है। ये ये कांटे की तरह लगी होगी आपके पर, लेकिन भाई बिल्कुल सच सच बात है बिल्कुल। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन के बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है, पढ़ो, चलो कोई दिक्कत नहीं, अच्छे से पढ़ो। जिन स्थानों पर भारी वर्षा होती है ना, वहां सदाबहार वन पाए जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या कहने का मतलब है, जिन स्थानों पर भारी वर्षा, अधिक मात्रा में भारी वर्षा पाई जाती है, वहां पर सदाबहार वन मिलते हैं। सदाबहार वन इतने घने होते हैं कि जमीन पर सूर्य की किरणें नहीं पहुंचती। सदाबहार वन के वृक्ष अपने पत्ते साल के अलग अलग महीनों में गिरते हैं, ठीक है, इसलिए यह वन हमेशा हरा भरा दिखता है, इसलिए इस प्रकार के वन को ही सदाबहार वन कहे जाते हैं। और प्रमुख पेड़ इसके महागनी है, एबोनी है, रोजवुड है, ठीक है। भारत में सदाबहार वन अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर है। अंडमान निकोबार जहां पर है, यहाँ पर इतने वन है कि सूर्य की किरणें नीचे धरती पर भी ना पड़े, ठीक है, इतने वन है। तो उसी को ही सदाबहार कटिबंधीय या उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहा जाता है। अब कौन कौन सा इलाका है ये ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, पेड़ तो नहीं पूछेगा पर लेकिन ये पूछ लेगा कि कौन कौन से इलाकों में सदाबहार वन पाए जाते हैं। आपके अंडमान निकोबार में, ठीक है, द्वीप समूह में मिलते हैं। अब पूर्वोत्तर राज्य, जो आपके पूर्वोत्तर राज्य है, जैसे कि ये भारत है, ठीक है, एक मिनट रुको, ये तो घना बढ़िया है बनो, ठीक है, जैसे ये भारत है, ठीक है, और ये बात कर रहा है यहाँ की, ठीक है, अपने नॉर्थ ईस्ट की, यहाँ की बात कर रहा है भारत, पूर्व उत्तर नॉर्थ ईस्ट की राज्यों के कुछ हिस्सों में पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढाल पर भी पाया जाता है। पूर्व उत्तर यहाँ पर भी और पश्चिमी घाट पूर्व पश्चिम। अब पूर्व तो घाट यहाँ, पूर्व घाट तो इधर हो गया और पश्चिमी घाट इधर हो गया, तो इधर भी पाए जाते हैं, ठीक है, यहाँ पर जड़ में नीचे, ठीक है, पश्चिमी ढाल पर पाए जाते हैं। ये कहने का मतलब इसका सिंपल है, लैंग्वेज कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। उष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन की बात हो रही है, वहां पर थे सदाबहार वन। अब यहाँ पतझड़ तो पता लग गई होगी कि जहां पर थोड़ी पतझड़ का मतलब कम वर्षा होती हो, ऐसे वन को मानसून वन भी कहते हैं। पतझड़ वन के वृक्ष अपने पत्तों को साल के नियत समय पर गिरते हैं, जैसे हमारे इलाका जो, ठीक है, एक बार करते हैं जनवरी फरवरी में, आपने सुना भी होगा पतझड़ चल रही है अब तो सब सारे वृक्षों के पेड़ के पत्ते गिर जाते हैं नीचे, ठीक है, वही पतझड़ होती है, ठीक है। पतझड़ वन के वृक्ष अपने पत्तों को साल के नियमित रूप से गिराते हैं, एक बार वहां पर तो गिरते ही रहते हैं, पर लेकिन इसमें साल में एक बार गिरते हैं नियमित रूप से, इसलिए इस वन को पतझड़ वन कहा जाता है। प्रमुख पेड़ है साल है, सांगवान है, पीपल है, नीम है, शीशम है, इन पर सब भारत में पतझड़ वन मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, बिहार, झारखंड, छत्तीस, ये सभी इलाके आपके पतझड़ वन के इलाके हैं, ठीक है। हमारा भी हरियाणा आ जाता है कुछ हिस्सा। अब कटीली झाड़ियां, ये भी इंपॉर्टेंट। अब आप अंदाजा लगा रहे हो सदाबहार वन जहां पर हमेशा वर्षा होती है, ठीक है, पतझड़ वन जैसे अपना उत्तर भारत का कुछ हिस्सा, ठीक। अब कटीली झाड़ी के बारे में बताता हूं मैं।
थ्रोनी सर्प जो होते हैं, इस प्रकार की वनस्पतियाँ शुष्क, मतलब जहाँ पर वर्षा ही न हो, जैसे रेगिस्तान है, ठीक है, पते हैं जैसे कच्छ का रण है, ठीक है, गुजरात को कुछ इलाका, राजस्थान को कुछ इलाका, पंजाब और हरियाणा का पश्चिमी इलाके, ठीक है, पश्चिमी इलाके जो रेगिस्तान की ओर, जैसे महेंद्रगढ़ की तरफ, ठीक है, ये रेगिस्तानी इलाके हैं, मतलब रेतीले इलाके हैं, वहां पर ये झाड़ियाँ पाई जाएंगी। इस प्रकार की वनस्पतियां शुष्क स्थानों में पाई जाती हैं। ऐसी वनस्पतियों को पत्तियों कांटों के रूप में होती हैं, इससे जल के ह्रास को कम करने में मदद मिलती है। महत्वपूर्ण पेड़ है कैक्टस के पेड़, खैर, बबूल, कीकड़। भारत में कटीली झाड़ियां राजस्थान में, पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी घाट के पूर्वी ढाल और गुजरात में पाई जाती हैं। आशा करते हैं ये चीजें समझ में आ गई होंगी, ठीक है, मैंने बता भी दिया आपको। अब पूर्ववर्ती वनस्पति देख लेते हैं, माउंटेन वेजिटेशन, पर्वतों पर, पर्वत पर भिन्न भिन्न ऊंचाइयों पर भिन्न भिन्न प्रजातियां पाई जाती है। पर्वतों की बात चलेगी यहाँ पर, अभी प्रॉपर चली थी आपके कौन कौन से वन कहाँ कहाँ किन किन क्षेत्रों में मिलते हैं, ये सारी चीजें। अब पर्वतों की बात होगी कि कौन कौन से पर्वतों पर कौन कौन सी प्रजातियां पाई जाती हैं, ठीक है। 1500 मीटर से 2500 मीटर की ऊंचाई पर अधिकांश वृक्ष शंकु के आकार के होते हैं, इसलिए इन्हें शंक्वाकार वृक्ष या कोनिफेरस वृक्ष कहते हैं। महत्वपूर्ण पेड़ चीड़, पाइन, देवदार, ये सभी कहाँ पर मिलते हैं? पहाड़ी इलाकों, पर्वतीय इलाकों में। मैंग्रोव के पेड़ पौधे खारे पानी में भी जिंदा रह सकते हैं। मतलब क्या कहना चाहता है, जो मैंग्रोव के पेड़ हैं वो खारा पानी रहे ना, खारा, उसमें भी खड़े रह सकते हैं, जिंदा रह सकते हैं। यह पश्चिम बंगाल के सुंदरबन और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाया जाता है। यह इंपॉर्टेंट है। मैंग्रोव वन कहाँ मिलते हैं? पश्चिम बंगाल के सुंदरबन डेल्टा, जो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, ठीक है, और तैरता हुआ delta I think, I think हाँ शायद देख लेना एक बार कभी, ये सोचो क्या बोल रहा हूँ। सुंदरबन के मैंग्रोव वन के एक मशहूर पेड़ का नाम है सुंदरी। ये तो चलो नहीं पूछेगा पर लेकिन बता दिया। अब सुंदरी को सर्च कर लेना आप, पूरा डालना कभी सुंदरी कोई और लिखड़ी आवे। वन का महत्व कौन, वन के महत्व, इंपॉर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट। पेड़ प्रकाश संश्लेषण के दौरान CO2 लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, ठीक है। इस ऑक्सीजन का इस्तेमाल सभी प्राणी जैसे हम भी हैं, उनमें हम ही सम्मिलित हैं, सांस लेने के लिए करते हैं, पर पेड़ न तादाद काटेंगे ना अपने काम के लिए। पेड़ अपनी जड़ों से मिट्टी को पकड़ कर रखते हैं, इस तरह से पेड़ की मृदा अपरदन की रोकथाम भी करते हैं। कहते हैं ना वो पेड़ खेतों के चारों तरफ पेड़ों को बो देते हैं तो मजबूत है, उसमें या तो कटती नहीं है मट्टी या उड़ती भी नहीं है मट्टी, ठीक है। ये पोटाशियम वगैरह कैल्शियम वगैरह होती है हमारी मिट्टी के अंदर, जो एक खाद के प्रकार, खाद के रूप में जो होती है। अगर एक खेत से मिट्टी उड़कर चली जाएगी तो उसमें ये चीज़ें खत्म हो जाती हैं, ठीक है। फिर पैदावार जो हो, वो होती है ना, वो कम होती है पैदा उसमें, ठीक है। ये सारी चीज़ें ध्यानपूर्वक आती हैं, इसलिए पेड़ों को लगाया जाता है खेतों के साइड में, ठीक है। वनों से हमें फर्नीचर, ईंधन के लिए लकड़ी मिलती है। वन से हमें चारा, औषध, जड़ी बूटियां मिलती है। सिंपल है, जड़ी बूटियां औषधि तो आजकल रामदेव बाबा कहाँ पहुंचे वो? वन से लहा, शहद और गोंद भी मिलते हैं, सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। वन कई वन्य जीवों के प्राकृतिक आवास होते हैं। सिंपल सि, सि, भाई समझ में आ रहा होगा, वन कई वन्य जीवों के प्राकृतिक आवास होते हैं। बिल्कुल, वनों में जो जंगल, जंगली जानवर, उनका उनका आवास अपना। वन का ह्रास कैसे हो रहा है? आदमी ने जंगलों को एक बड़े हिस्से को तबाह कर दिया है। बिल्कुल, अपनी जरूरतों के लिए हम अदाधुन तरीके से पेड़ों को काट रहे हैं, ठीक है, जो कि नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। खेती बाड़ी मानव आवास में आज के समय में देख लो, मार्च अप्रैल में गर्मी पड़ने लगे, जो कि डेट में दे रखी है पंद्रह मार्च तक तो शीतलहर पड़ेगी, ठीक। खेती बाड़ी मानव आवास और कारखाने बनाने के लिए जंगलों को साफ किया जा रहा है, सिर्फ अपने मतलब। इससे पर्यावरण के लिए संकट पैदा हो रहे हैं, हो रहे नहीं हो गया। लोगों में वन के महत्व के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए वन में वन महोत्सव, अरे वन महोत्सव में एक दो पेड़ लगा, मैं एक दो पेड़ तुम लगाओगे सौ वहां कर जहाँ साइड में जाके कहीं जंगल और चलो जी और ठीक है। वन्य जीव वाइल्ड लाइफ, जो जानवर प्राकृतिक वनस्पति के बीच रहते हैं उन्हें वन्य जीव कहते हैं, ठीक है। सिंपल है, प्राकृतिक वनस्पति के बीच में जो रहेंगे वो वाइल्ड लाइफ है। जंगलों में जंतुओं की हजारों प्रजातियां रहती हैं। भारत का राष्ट्रीय पक्षी बाघ है, इस देश के विभिन्न भागों में रहते हैं। ये गुजरात के गिर वन, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आया है। एशियाई शेर रहता गुजरात के, गुजरात पूछ लेगा एशियाई शेर किस उसमें रहता है, राष्ट्रीय उद्यान में, ऐसे कुछ, ठीक है। तो गिर वन राष्ट्रीय उद्यान है कहाँ पर आपको गुजरात में, ठीक है। केरल, कर्नाटक और असम के हाथी रहते हैं। असम में एक सींग वाला गेंडा होता है, एक काजीरंगा में, ठीक है, राष्ट्रीय उद्यान जो ये मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है सभी, ये सारी चीजें जो मैंने लिखी हुई हैं। हिमालय के आसपास जंगली बकरी, हिम, चीता, भालू और मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है, सिंपल है। अन्य आम पक्षियों में तोता, कबूतर, मैंने सभी आपके आदि आते हैं, ठीक है। वाइल्ड लाइफ में जंगलों के बड़े पैमाने पर कटाई के कारण कई वन्य जीवों को प्राकृतिक आवास, सिंपल है भाई। बहुत से पक्षी उड़ गए हैं और बहुत सी प्रजातियां लुप्त हो गई हैं जंगलों को कटने के कारण, ठीक है। आधाधुन जो पेड़ की कटाई हो रही है, ठीक है, हमारा पर्यावरण वातावरण भी बिगड़ रहा है इससे, ठीक है। कई जानवरों तो लुप्त होने के कगार पर है, कई जानवर तो लुप्त हो चुके भी हैं, ठीक है। आशा करते हैं सारी चीजें समझ में आ गई, थोड़ी सी लंबी है पर लेकिन हर चीज को अच्छे तरीके से समझाया है, ठीक है, डीपली तरीके से प्रैक्टिकली समझाया हर चीज को मैंने, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्या, आपकी क्लास यहीं पर समाप्त। अब क्वेश्चन करते हैं अच्छे तरीके से। तो नेक्स्ट स्लाइड आपके सामने है, क्वेश्चन आपके सामने आ गए, बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने क्लास करवाई और अब चलते हैं हम क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। आशा करता हूँ हर एक चैप्टर का इसका हर एक स्लाइड समझ में आई होगी और मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो सारी चीजें। जिस बच्चे ने मेरी क्लास ली है पूरी और सारी क्लास ली और फिर क्वेश्चन लगाएगा तो वो आशा करता हूँ वो सारी क्वेश्चनों को जवाब देगा, ठीक है। प्रवासी पक्षी हमारे देश में निम्न मौसम में आते हैं, तो ग्रीष्म ऋतु में तो आएंगे नहीं, नहीं वर्षा ऋतु में आएंगे वो, तो शीत ऋतु में आते हैं, ठीक है। सीधी बात यह है, शीत ऋतु जो शरद ऋतु होती है, ठीक है, कब होती है? पंद्रह दिसंबर से पंद्रह मार्च के बीच में हमारे प्रवासी पक्षी आते हैं। इनके अभी चैप्टर आएगा, प्रवासी पक्षी कौन से, कहाँ से, सारी चीजें जानेंगे हम, ठीक है। तो मोटे तौर पर भारत की जलवायु हमारी कैसी, मैंने जैसे आपको बताया था, गर्म है, शीतोष्ण है, मानसूनी है, मरुस्थल है। तो इसमें से C is the right answer, मानसूनी जलवायु हमारी कैसी जलवायु? मानसूनी। निम्न स्थान पर अत्यधिक ठंड पड़ती है। अब मैंने बताया था आपको कि सबसे ज्यादा अत्यधिक ठंड कहाँ पड़ेगी, सबसे गर्मी गर्म स्थान कौन सा है, ये सारी चीजें मैंने आपको बताया था। मुंबई है वो नहीं, जैसलमेर वो भी नहीं, बीकानेर वो भी नहीं। बीकानेर में सबसे ज्यादा मात्रा में आपकी गर्मी पड़ेगी, ठीक है मेरे भाई, क्या पड़ेगी? गर्मी, और सबसे ज्यादा ठंड पड़ेगी द्रास में, ठीक है। विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान मौसिनराम निम्न राज्य में स्थित है, मैंने आपको बताया था मैप के अनुसार, ठीक है, ये सारी चीजें। तो ये मेघालय में, मेघालय की राजधानी भी पूछी थी, आप इन कमेंट में मुझे बता देना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, हालांकि असम भी नॉर्थ ईस्ट में ही है, अरुणाचल प्रदेश भी नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट में और मिजोरम भी नॉर्थ ईस्ट में है, पर लेकिन मेघालय में स्थित है मौसिनराम, जहां पर विश्व में सबसे ज्यादा अधिक मात्रा में वर्षा होती है। फिफ्थ क्वेश्चन आपके सामने, देश के शुष्क भाग में पाई जाने वाली वनस्पतियों का प्रमुख पेड़ है केकर, कीकर, खेर, बबूल। उपरोक्त सभी हैं। मैंने बताया शुष्क जो, जो कटीली झाड़ी बताई थी मैंने, वो रेगिस्तान में, कच्छ के रेगिस्तान में, गुजरात में, सारे हिस्सा। निम्न प्रजाति शंकुधारी नहीं होती है। अब शंकु तो मैंने याद कराया था, शंकु सुंदरी, सुंदरी शंकु, सहते शंकु, सहते सुंदरी, ठीक है, सिंपल है, ट्रिक है थोड़ी सी। निम्न वन खारे पानी में जीवित रह सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट है भाई, यहाँ से क्वेश्चन आया है, इसमें से क्वेश्चन आया है। तो पर्वतीय बताए थे मैंने, सदाबहार बताए थे, मैंग्रोव बताए थे, मानसूनी। तो मैंने बताया था मैंग्रोव जो पेड़ हैं, वन है, वो खारे पानी में भी जीवित रह सकते हैं, और ये है कहाँ? अंडमान निकोबार और पश्चिम बंगाल में स्थित है, ठीक है मेरे भाई। हमारा राष्ट्रीय पशु का है? बाघ है, शेर है, एक सींग वाला गेंडा है, हाथी है, आते इन कमेंट बता सको। अरे यहाँ को तो जवाब दे इसको भाई मेरे, इन कमेंट राष्ट्रीय पशु तो बता दो। हमारा राष्ट्रीय पक्षी क्या है? तोता है, मोर है, बुलबुल है या मैना है? तो B is the right answer. Next question simple है, ऐसी दे दी थी मैंने। वायुमंडल में दिन प्रतिदिन होने वाले परिवर्तन को क्या कहते हैं? क्या कहा जाता है वायुमंडल में दिन प्रतिदिन होने वाले परिवर्तन को? मौसम कहा जाता है, वर्षा, तापमान, विकिरण। सिंपल है, वायुमंडल में दिन प्रतिदिन क्या बदलता है? हमारा मौसम बदलता है, सिंपल बात है। मौसम के कौन से तत्व होते हैं? तापमान होता है, बिल्कुल, सौर विकिरण भी होती है, वर्षा भी होती है। उपरोक्त सभी is the right answer, D is the right answer. Twelfth question आपके सामने, दिसंबर से फरवरी तक किस प्रकार का मौसम होता है? पंद्रह दिसंबर से पंद्रह मार्च के बीच में एक ही बताया तो शीत, ठीक है। यहाँ पर सर्दी दे रखी तो सर्दी लगा दो, गर्मी आपको पता ही है, सर्द भी पता, वर्षा भी पता, तो इसका मोस्ट आंसर है सर्दी इज द राइट आंसर, उपरोक्त सब इज द राइट आंसर इसका, ठीक है। और हम इस क्लास की समाप्ति की ओर और, और अपनी पूरे चैप्टर सारे कंप्लीट हो चुके हैं मेरे इस क्लास के बाद। आशा करता हूँ कि सिक्स क्लास में आपको स्टार्टिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम आई होगी समझने में कि क्या चल रहा है, लेकिन अब तक आप समझ चुके होंगे कि मेरी क्लास में क्या मैं समझाने जा रहा हूँ आपको, क्या चीज़ों को मैं समझाता, समझा सकता हूँ आपको, ये सारी चीज़ें आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आई होगी। तो आपका इसी प्रकार से मुझे आशीर्वाद और आपका मोटिवेट मिलता रहा तो मैं आपको इसी प्रकार से बहुत ही अच्छे तरीके से एनालिसिस करता चलूँगा, ठीक है। तो विदा लेना चाहता हूँ मैं, नमस्ते, राम राम। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहो। जय हिंद, जय भारत।